दोस्तों, आज हम एक बहुत ही दुखद घटना पर चर्चा करने जा रहे हैं। भारत के दोस्त और जापान के ex prime minister Shinzo Abe अब इस दुनिया में नहीं रहे। जी हाँ, आपने सही सुना। उनकी मृत्यु हो गई है 8 जून 2022 को। कल यानी कि 8 जून सुबह साढ़े ग्यारह बजे, तब भारत में करीब साढ़े आठ बज रहे होंगे। शिंजो आबे पब्लिक को एड्रेस कर रहे थे, तभी एक 41 ईयर ओल्ड व्यक्ति ने उनको पीछे से गोली मार दी। और शुरुआती इन्वेस्टिगेशन के हिसाब से ही पता पड़ता है कि उस व्यक्ति ने जो गन यूज़ की थी वो उसने घर पे ही बनाई थी, वो एक होममेड गन थी। गोली लगने के बाद उनका first aid on the spot किया गया और थोड़ी देर बाद उनको नारा मेडिकल यूनिवर्सिटी में भर्ती किया गया, जहां पर उनको मृत घोषित कर दिया गया। जहां पूरी दुनिया दुख मना रही है शिंजो आबे जी के जाने का, वहीं पर China में इसका जश्न मनाया जा रहा है। वहाँ पर मिठाइयाँ बांटी जा रही हैं और लोग अपनी दुकानों पर डिस्काउंट दे रहे हैं और एक दूसरे को मुबारकबाद दे रहे हैं और इस शूटर को वहाँ पर एक हीरो माना गया है। चलिए हम डिस्कस करते हैं कि China में ऐसा क्यों हो रहा है और भारत के साथ शिंजो आबे के रिश्ते कैसे थे। जुड़े रहिए इस वीडियो से, देखते रहिए। जी हाँ, शिंजो आबे अब इस दुनिया में नहीं रहे। इनकी उम्र करीब 67 ईयर्स थी। इनका जन्म 21 सितंबर 1954 को शिंजुकु सिटी, टोक्यो, जापान में हुआ था। ये देख सकते हैं, ये इनकी फैमिली है, ये इनकी माता जी हैं, गोदी में ये शिंजो आबे जी हैं और ये बड़ी कुर्सी पे इनके फादर हैं और उनके फादर की गोदी में शिंजो आबे के बड़े भाई हैं। दोस्तों, इनके नाम दो बड़े यूनिक रिकॉर्ड हैं। पहला रिकॉर्ड तो ये है कि जापान के ये पहले ऐसे प्राइम मिनिस्टर हैं जो वर्ल्ड War टू के बाद पैदा हुए, और दूसरा रिकॉर्ड ये है कि ये अब तक के जापान के सबसे लॉन्गेस्ट सर्विंग प्राइम मिनिस्टर रहे हैं। ये जापान की लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी के प्रेसिडेंट थे और ये चार बार जापान के प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं। इनका प्राइम मिनिस्टरशिप टेन्योर था 2006 से लेकर 2007 तक। 2007 में इन्होंने एक बीमारी के चलते इस्तीफा दिया था और फिर ये लगातार पीएम बने दोबारा 2012 से लेकर 2020 तक, और 2020 में भी इन्होंने एक बीमारी के चलते इस्तीफा दिया था और ये काफ़ी कट्टर राइट विंग नेशनलिस्ट माने जाते थे। 26 जनवरी 2021 को जब भारत अपना रिपब्लिक डे मना रहा था, उस दिन शिंजो आबे को भारत के second highest civilian award Padma Vibhushan से नवाजा गया। भारत के अलावा दूसरी कंट्रीज़ जैसे कि Saudi Arabia, Greece, Netherlands, Bahrain, Philippines, Argentina, Spain, US और सर्बिया से भी इनको सिविलियन ऑनर से नवाजा गया है। दुनिया से काफ़ी प्रतिक्रियाएं आ रही हैं शिंजो आबे के मृत्यु को लेकर। आप देख सकते हैं कि ये the print का आर्टिकल है जिसमें मनमोहन सिंह जी ने कहा है कि शिंजो आबे उनके बहुत ही अच्छे दोस्त थे और इंडिया जापान टाइज को इन्होंने काफ़ी आगे पहुंचाया। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी इस पर अपना दुख जताया है। वैसे एक मैं आपको बता दूं खासियत थी शिंजो आबे जी की कि ये भारत की बहुत ज़्यादा रेस्पेक्ट करते थे, उसके कल्चर की बहुत ज़्यादा रेस्पेक्ट करते थे और इन्होंने भारत के संग अपने संबंध बहुत ही अगले लेवल तक पहुंचाए हैं। जिस तरह की इनकी फ्रेंडशिप मनमोहन जी के साथ थी, उसी तरह की फ्रेंडशिप इनकी मोदी जी के साथ भी थी। आप ये फ़ोटोज़ देख सकते हैं कि इनके संग ये मोदी जी की फ़ोटोज़ हैं।
Israel की गवर्नमेंट और वहाँ के सिविलियंस को भी काफ़ी धक्का पहुँचा है इस न्यूज़ को लेके और USA में भी काफ़ी दुख जताया जा रहा है। दोस्तों, वैसे आपने नाम सुना होगा Quad, जिसमें चार कंट्रीज़ आती हैं, USA, Australia, India और जापान। इसकी शुरुआत भी, इसके फाउंडिंग जो मेंबर थे वो थे शिंजो आबे। 2007 में मनमोहन जी के साथ और यूएस और Australia के रिप्रेजेंटेटिव्स के साथ इन्होंने Quad की शुरुआत की। तो 2007 में तो Quad बन गया था, लेकिन उसके बाद ये थोड़ा ठंडा पड़ा रहा, इसका मामला थोड़ा ठंडा पड़ा रहा। फिर 2017 में जब ये प्राइम मिनिस्टर थे जापान के, उन्होंने फिर दोबारा इसकी पहल की और Quad को दोबारा से इन्होंने एक्टिव बनाया। और आज आप देख सकते हैं कि Quad से China हमेशा कांपता रहता है और आए दिन Quad मेंबर्स को धमकियाँ देता रहता है। 2014 में जब पीएम मोदी भारत के प्रधानमंत्री बने थे, तब इस इवेंट के जस्ट बाद ही पीएम मोदी ने जापान के संग अपने टाइज अपग्रेड किए और इस चीज़ को बोला गया special strategic and global partnership, जिसमें अन्य तरह के प्रोजेक्ट्स शामिल थे, जैसे कि भारत में बुलेट ट्रेन्स, इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़िया करना, भारत की एक्ट ईस्ट पॉलिसी। अगर आप चाहेंगे तो मैं इस पर भी एक वीडियो बना दूंगा। पहले लुक ईस्ट पॉलिसी चलता था, लेकिन जब से पीएम मोदी आए तब से लुक ईस्ट की जगह अब एक्ट ईस्ट हो गया है। एक्ट ईस्ट मतलब जो आसियान कंट्रीज़ हैं और साउथ ईस्ट एशिया रीजन है, वहाँ पर हम लोग अब ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। इसके अलावा इंडो पैसिफिक की मैरीटाइम सिक्योरिटी के बारे में भी जापान और भारत ने मिलकर काम किया है। और मैं आपको बता दूं कि भारत और जापान की नेवीज एक दूसरे के पोर्ट्स यूज़ कर सकती हैं किसी भी परिस्थिति में, जो कि ये दर्शाता है कि दोनों कंट्रीज़ के रिलेशन आपस में कैसे हैं। जहां पर शिंजो आबे की प्राइम मिनिस्टरशिप के दौरान USA, Israel, Saudi Arabia, Bahrain, Bharat और Australia जैसी कंट्रीज से जापान के संबंध बहुत ही अच्छे हुए थे, वहीं पर China इनकी मौत पर काफ़ी खुश नज़र आ रहा है। वहाँ पर शिंजो आबे के शूटर को एक हीरो बोला जा रहा है और शिंजो आबे का बहुत ही भद्दा मजाक बनाया जा रहा है। मैं बता नहीं सकता कि इन्होंने किस तरीके के वर्ड्स बोले हैं शिंजो आबे के लिए, जो कि अपने आप में एक बहुत ही दुखद है। मैं बता दूं दोस्तों के China जो है, वहाँ जो सीसीपी है इस समय जो राज कर रही है, सीसीपी में कोई एथिक्स नहीं है, ठीक है, बिल्कुल भी एथिक्स नहीं है। और ये वहाँ के लोगों को भी यही सब फीड कर रही है। वहाँ के लोगों की मैं गलती नहीं कहूँगा, क्योंकि जो पॉलिटिक्स या जो पॉलिटिकल पार्टी उनको सिखाती है वही लोग दोहराते हैं। वहाँ पर China में मिठाइयाँ बांटी जा रही हैं और आप ये देख सकते हैं ये वाली स्लाइड में कि इस तरीके के वहाँ पर ऑफर चल रहे हैं कि 100 युआन से ऊपर का अगर आपने सामान ख़रीदा है तो हर 100 युआन पे 8.8 युआन रिफंड पाइए और buy one get one free जैसे ऑफर चल रहे हैं वहाँ पे। और काफ़ी पटाखे फोड़े जा रहे हैं, लोग कह रहे हैं कि पटाखों की कमी हो गई, इतनी खुशी आज तक नहीं हुई, इस तरीके की वहाँ पर बातें चल रही हैं। तो वहाँ पर अगर एथिक्स की बात की जाए तो China में काफ़ी कमी है, बहुत काफ़ी कमी है। इन्होंने भारत के जब कोविड की डेथ्स हो रही थी तब ये मजाक उड़ा रहे थे, और भारत में ऐसा नहीं हुआ। भारत में आपने देखा होगा या किसी कंट्री में दूस, किसी दूसरी कंट्री में जितनी मौतें हुई हैं किसी पे कोई मजाक नहीं बनाया गया, लेकिन China में ये हुआ। तो ये दर्शाता है कि वहाँ पर थोड़ी एथिक्स की कमी है। और इसका मैं रीज़न कहूँगा कि जो करीब पचहत्तर वर्ष से नाइनटीन नाइनटीन फोर्टी नाइन से वहाँ पर जो सीसीपी राज कर रही है, ये सब उसकी वजह से हो रहा है।
क्योंकि सीसीपी ने सारी पूरी हिस्ट्री अपने हिसाब से बदली, वहाँ की बुक्स को बदल दिया और अपने आप को एज अ हीरो दिखाया उन लोगों ने। और मैं आपको ये बात भी बता दूँ कि China Shinzo Abe से डरता है या डरता था, मैं क्या कहूँगा, क्योंकि इनकी जो थिंकिंग थी, इनके जो थॉट्स थे और जो एक पॉलिसीज़ थी वो आगे चलती रहेंगी। शिंजो आबे की इतनी बढ़िया पॉलिसीज़ थी और एक इतने बड़े लीडर थे कि इनके जाने के बाद भी इनकी पॉलिसीज़ चलती रहेंगी। और इनकी पॉलिसी ऐसी थी कि इनको USA से इंडिपेंडेंट होना है और उसी के मुताबिक जापान अपनी डिफेंस एंड सिक्योरिटी कैपेबिलिटीज़ बढ़ाएगा, जिससे ऑफ कोर्स China को तो डर लगेगा ही, क्योंकि जापान इतना ताकतवर है और इतनी कैपेसिटी है और इतनी एबिलिटी रखता है कि बहुत ही जल्द अपना डिफेंस सेक्टर इतनी आसानी से बूस्ट कर देगा कि कोई भी कंट्री इससे टकराने में डरेगा। खैर, ये एक छोटा सा डिस्कशन था हमारे इस टॉपिक पर। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज़ लाइक करिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसी और भी वीडियोस देखने के लिए। Thank you.